रैली का नाम कला प्रभास की चेश्टा और इसे अपने तक ही रखना या उद्धिश नहीं है इसके लिए रैली बॉय शोशल मेडिया फेस्बूक और यूट्यूब जैसे एक फैंसी तकनिक को चुनी है जिसके जरियों वह सब तक पहुंचा सकेंगे इस विशे पर रैली बॉय प्रतिग यदप ने बत कि हमारे पूरे देश में किस-किस प्रकार की संस्क्रिती है कौन से कला प्रकार है चित्रकला किस तरीके से होती है शिल्प कला किस तरीके से होती है इसकी जानकरी ले रहा हूँ और यह जानकरी मेरे तक स्तिम इतना रखते हुए लोगों तक भी पहुंचाने की कोशिश कर जो कि मैं मेरे यूटूब चानल और फेस्बूक पेज जो कला प्रवास नाम से है वहाँ पे मैं ये जानकर रिशेर करते रहता हूँ इसलिए आप साइकल ले कि इतना दुछ अब कुछ टकलिफ तो नहीं होता है नहीं अभी तो आदत हो गई है और साइकल से आप बहुत अच्छे से घुम सकते हो हर चीज बारी किसे देख सकते हो धीरे धीरे आप सब अच्छे से देख सकते हो और जो की budget भी friendly है कि बहुत कम खर्चाता है cycle से, eco friendly है तो cycle based है ये आपका करने का मतलब क्या है? मकसद यही है कि हम जिस देश में रहते हैं उस देश को जाने, उस देश की संस्कृति को जाने हर चीज किताबों में और इंटरनेट पे नहीं होती तो खुद जाके भी कुछ देखना चाहिए तो आप यह वहा को क्या संदेश देना चाहते हैं? मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि काला के बारे में हमारे देश के बारे में जाने, उसके लिए बाहर निकले, देश घूमे और लोगों को भी बताए कि हमारे देश की उमहान है, हमारे देश की संस्कृति क्या है?